इस साल मुझे पचास सालो जाए हुआ है सुप्रीम को टोंका लगत कर दो और पचास सार के बाhn मुझे ऐसा लगता है कि मुझे इस संस्ता से कोई उमीड है काःस की लिखना बात अलग होती है उसका पानन करना जमीन पे यो भी बात अलग होती और जो भी धरम संसत हो रहे थे, जो भी बड़े-बड़े भाषन दिये जा रहे थे और ऐसे भाषन जो सुनकर आदमी सोचता है कि हम किस समाच गरे रहे हैं तो जब वो भाषन हमने सुप्रीम पोर्ट के सामने रखे, तो सुप्रीम पोर्ट में क्या थे? कुछ का दब उठाए, किसी की गरफदारी है, अब कपन बिचारा, जो अभी मैं के सुशी का करूँगा, कपन बिचारे के किलास क्या है? वो एक गाड़ी में लेकर अत्रस जा रहा था, गाड़ी में बैट गया, अब आप पी एफाई के डोग से, एक सो बीस लगा दिया, अब एक सो बीस के बाद तो उसको कभी बेल में लगी थे, तो किस कानौन के आधार पर आप उसको जेल में रखे हुए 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 ह अब बाद बाद करते हैं, और पचास सार के बाद मुझे ऐसा लगता है, कि मुझे इस सलस्था से कोई उमीद ने है, आप बड़ी बड़ी अदालत की जज्ज्मेंट्स की बात करते हैं, लेकिन जमीन पे क्या हो रहा है, उसको आप देखिए, उसमें बहुत बारी अज्ज अदालत कुछ कहती है, जमीन पे कुछ और हो रहा है, आपने कहा कि सुप्रीम कोड ने बड़ी बड़ी अच्छी प्रोग्रेसिव जज्ज्मेंट्स दी, तो मुझे ये बताईए कि जज्ज्मेंट्स के बाद जमीन पे क्या हो रहा है, आपने प्रिविसी के तुझा आपका आई उतने टैस आफिसर आपके धर आता है तो आपकी फिर्वेसी कहा होगे है कागर से लिखना बात अलग होती है उसका पालन करना जमीन पे वो भी बात अलग होती है तो मैं तो इस रतीजे से पहुंचा हूँ कि जब तक समाज का मनसिक सोच नहीं बदलेगी, तब तक ना कानून बदलेगा नो समाज बदलेगा, तो आपको सड़क पे आना होगा, और ये सोचों कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आपको रात मिलने वाली है, आपको बड़ी भारी करब साथ है, ये मैं पचास साल के एक्स्पीरियन्स के बाद आपको ये बात पता रहा है, पहली बात हो ये, दूसरी बात, कि अभी आपने हेट क्राइम्स की बात की, मैं भी वहाँ वकीम साथ है, और जो भी धरम संसत हो रहे थे, जो भी बड़े-बड़े भाशन दिये जा रहे थे, और ऐसे भाशन जो सुनकर आदमी सोचता है कि हम कि समाज बेरे रहे हैं, तो जब वो भाशन हमने सुप्रीम कोर के सामने रखे, तो सुप्रीम कोर्ट में क्या दिया, कुछ का लब होचा है, किसी की गिरफदारी हुई, अगर हुई, तो एक ही दिन में बेर होगे या दो दिन में बेर होगे, तो सुप्रीम कोर्ट में जाना, तकरीर करना, कहना कि यह देखिए, यह हेट क्राइम्स चल र रहे हैं, सरकार के पूछ्टास भी होती है, उनका अलफी बयान भी होता है, एफिलिमिट भी फाइन होता है, और उसके बाद क्या होता है? ना उसको गिरफदार किया जाता हो और फिर धरम संस्तर चलते रहते हैं हर दो हफ्ते तीन हफ्ते के बाद वोई धरम संस्तर फिर चलता है वोई लोग फिर वैसे ही बात आपनी सामने रखते हैं तो संस्ता कोई भी संस्ता हो कोई भी संस्ता हो इस देश की वो संस्ता तभी इंडिपेंडेंट हो सकती है जब समाज में जो मानसिक सोच है उसमें बदलाओ अब हमारा जो कल्चर है वो माई बाब कल्चर आप कहीं भी देख लाओ प्राइवेट सेक्टर में चले जाओ मैं जब मंतरी था कानून का मंतरी था वाइस चैंसलर लाके मेरे परकर चुता तो मैंने वो कैसा सा मुझे एक्स्टेंशन चाहिए मैंने का जिस दिन तुझे पर्च हुआ उस दिन तेरा नाम तो कड़ गया है वीकिए ऐसा वाइस चांसलर मैं कैसे कैसे एक्सेंशन दे सकता हूँ जो मेरे बंतिये के आगे पैट हुए तो यहां हर आपने तो दूसरे के पैट चूटा है यह माई बाप का कल्चर कलूलियन टाइम से चल रहा है यह आज की बात नहीं है कॉंग्रेस की सरकार में चलता था और हर सर इस समाज में ऐसी मानसिक सोच हो अबर वो सोच हो कि वो संस्ताएं उस समाज की इंडिपेंडेंडेंड हो सकती है तो आपको बड़ी बारी गल्ब साथ है इंडिपेंडेंडेंडेंस तभी होगी जब हम ख़ड़े होगे और हम एक चखाम कहेंगे कि हमें दुबारा स्वतंतर ना चाहिए आज हम स्वतंतर नहीं हैं यह हिंदुस्तान की असलियत अभी आपने बाभू बज़रंगी का टेप लिखाया मैं तो वकील था जाक्या के केस जब मैंने आर्गू किया एक मुहिना चला और ताज्जुप की बात यह है कि मैंने जब हमने याजिका अपील डाली तो मैंने कहा कि हम कोई दस्तावेस कोट के सामने नहीं रखेंगे जो किसी प्राइवेट पार्टी का दस्तावेस कोई प्राइवेट डॉक्यमेंट है हम केवल वही डॉक्मेंट कोट के सामने रखेंगे जो सरकारी डॉक्यमेंट सरकारी दस्तावेज हो ताकि कोट हमेंदा कह सके कि आप अपनी बात अदालक पे सामने रख रहे हो हमें उनको का कि ये तो ये तो ओफिशल पेपर ये सरकारी दस्तावेज है ये सरकारी दस्तावेज ये कहाली बताती है तो आप इसके फैसला केजिए, आपको उधारन देता हूँ कि आपको मालू मैं कि गुजात के समय गुलबर्ग सोसाइटी ही नहीं कही जगा पे लोग जलाये गए सबस्तर बकान जलाये गए तो उस समय नैचुरली वहाँ फायर प्रिजेटी होती थी तो जो इंटेलिजेन्स एगनसी थी वो फायर प्रिजेट में फन करते थी आप जहाँ यहाँ आग लगी हूँ आपको जाई तो वो जो डॉक्यमेंटेशन थी कोरस्पानटनस थी वो इंटेलिजेटी कोरस्कानटनस अमरे साम जेते तो ताजुब की बात ये है कि किसी फायर ब्रिगेड में फोन नहीं उठाए तो हमने बहस की कौट के सामने कि यह बताएं साथ कि जो S.I.T. आपने बनाई थी, सुप्रेम पोर्ट ने बनाई थी उस S.I.T. ने जाके पूछा कि भाई आपने फोर्म क्यों नहीं उठा है तो मैं जागा दी कुछ कहना चाहता तो सिफारिश दी गई ये दी गई तो बिजी होगे बिजी होगे तो कहां बिजी थे कहां गए हुए थे फायर ब्रिगेट कहां थी ओपरेटर कहां था ये तो S.I.T. को तफिश करनी चाहिए थी ना S.I.T. में तफिश तफिश नहीं कि जब हमने कोट से पूछा क्यों नहीं कि तो बोले हम क्या जान का हमें भी जान के आइसे फिर इसका मतलब ये है कि S.I.T. ने अपना काम नहीं ठीट किया एक तो ये उधारन ये छोटा था उधारन अभी आपने बाबू बजरंगी का बयान सुना और ये टेप में था ये तैल का टेप में था और ऐसे कई बयान थे ये एक ही बयान थे तक कई ऐसे बयान थे और वो ही टेप जिसकी मैं बात करना हूँ वो सी बी आई ने ऑथेंटिकेट कराया था फरेंजिक रॉबालर्टी में देखा और ऑथेंटिकेशन उस टेप की हुई और उस टेप के आधार पे बाकी मुकदमों में गुलबर्ट सुसाइटी की बात नहीं कर रा बाकी मुकदमों में अक्यूज दोशी ठेराए गए और उनको सजाए उम्र कह दिए तो वो ही टेप गुलबर्ट सुसाइटी में भी पेश किया गया तो हमने कहा कि साब अगर ये अथेंटिकेटिट टेप अलरी है तो फिर इस टेप के आधार पे आपने इस शक्स को प्रोसिक्यूट क्यों नहीं किया एक्जाम्पल देता हूँ कि कोई कहता है कि साब इस पुलिस अर्मी में ने हमारा हमारी मदद की या हमने इस तरीके से इसका कतल किया यहां हमने एक फैक्टरी चला है जहां हम बंबना रहे थे स्टेट से हम हत्यार ला रहे थे इस स्टेट राजिस्वान से हत्यार आ रहे थे पंजाब से हत्यार आ रहे थे उसकी सायथा बॉर्डर के लोगों ने कि यह सब तेप पे है यह सब तेप पे है तो हमने कहा कि इसका मतलब है कि बड़े पाइमाने में conspiracy हुई बड़े पाइमाने में साजिश हुई इसकी S.I.T. ने जांच क्यों नहीं है कोई जवाब नहीं ताजूब की बात यह है कि Supreme Court कहती है और यह मैंनी जामता कि किस आधार पे Supreme Court ने यह बात कही वक्त आएगा तो मैं सारी बात लिखेत रूप में देश के सामने रख दूँगा लेकिन उधारन के तोर पे आप मान लीजिए कि एक कतल हो जाता है और कतल हो जाता है कि आई बेटनेस आगर पुलीस को कहता है कि भईया मेरे सामने इस आदमी ने कतल किया तो और दो चार लोग उस बयान की सहमती देते हैं तो जो प्रॉसिकूटिंग एजनसी है जो पुलीसमेन है एसेचो है वो उसी शक्स के पास जाता है जितने कतल किया और उससे पूछता है कि क्या तूने कतल किया कि नहीं वो कहता है मैंने तो कोई कतल नहीं किया तो वोही पुलीस कर्मी उस बात को लिगेत रू Marcus में केता है कि इसने तो कह रहा है ये तो कह रहा है मैंने कोई कतल नहीं किया इसनिए कोई कतल नहीं किया इसनिए मैं को केस को ब्रोसिर देता हूँ यही बात S.I.T. ने की जो लोग आरोबी थे छिस कि उनसे पूछा कि क्या उने ये काम किया है उने मैंने तो नहीं किया तो अक्यूज की स्टेट्मेंट वो मान कर ऐसा इट ये उसको रिड़ा गड़ा ये कौन सा कानून है आप कानून के बाद कर से ये तो एक स्टुटेंट अब लॉब भी जानता है जिसके अगर उसको डिड़ी नहीं मिली होगी वो भी जानता है कि आप अक्यूज से का बैयान लेकर उसको रिहान नहीं कर सकते उस केश को बेदुनिया नहीं जह सकते पहले तो आप उसको प्रोसीक्यूट करो प्रोसीक्यूशन करके वो अपनी सफाई देंगा defense evidence के मैं था नहीं या था वारा कुछ सक्स ने का के साथ हाँ मैंने ये कहा तो था टेप में बड़ा चड़ा के कहा वो बात मान ली गए एक सक्स ने का के साथ मैंने लिखित रूम में मुझे कुछ दिया गया मैंने वो ही पढ़ दिया और जब देखा तो उसमें लिकित रूम में था यह नहीं कुछ और यह सब बात सुप्रीम कोर्ट पेमान ली और आप कहते हो के देखिए सुप्रीम कोर्ट तो कमार की कोर्ट है किई ऐसे बड़ी जड्मन देती है मुझे बता दी जिये कोई ऐसी जज्ज्मन का पालन हुआ हो सुप्रीम कोर्ट की जज्ज्मन का यह तो मैं आपको एक दू अधारण दे रहा हूँ मैं तो आपको सेंकर अधारण दे सकता हूँ जिस कोर्ट में जज बठाए जाते है फ्रूब प्रोसेस अधारण जिस कोट में कोई सिस्टम नहीं है कि कुम सा कोट किसकी अधालत पर लगेगा जिसमें चीफ जस्टिस अव इंडिया टेह करता है यह कोर्ट यह बैटर किसके साथ जाएगा और कब जाएगा, कब सुनवाई होगी कोई system नहीं है वो court कभी independent होई नहीं से हो सकती है मुझे बताईया संभिदान होता किसके लिए कानून होता किसके लिए संभिदान का मतलब क्या है संभिदान इसलिए बनाया जाता है कि समाज में एक तौर तरीके के साथ काम किया जाए चाहे वो एड्मिनिस्टेशन का काम हो चाहे वो न्याएपाली का काम कर रही हो यही मतलब है ना एक सिस्टम के साथ काम हो और यहां तो हिसाब किताब यह है इस देश में कि पहले आपको गिरिफटार किया जाए F.I.R. ऐसे ही लगाई जाएगी कोई भी F.I.R. लिख सकता है अपने आपने आपने को बो आपका आपके खिलाब F.I.R. ला जाएगी F.I.R. करने के बाद तुरन तो आपको गिरिफटार करेगी फिर और इस्टिकेशन करेगी अब ये बताईए ये तो क्रिमिनल प्रोसीजर करोट काप कलोनियल टाइम का तरीका है कानून को दिये होना चाहिए कि पहले इस्टिकेशन हो उसके बाद गिरिफटारी हो इस देश में पहले गिरिफटारी होती है फिर इस्टिकेशन होती है तो वो कानून का कोई मत्ना भी नहीं जब तक आप इस धांचे को बदलोगे नहीं जब तक आप प्रिमिनल प्रोसीजर कोट बदलोगे नहीं जब तक ये पावरा कोट से लोगी नहीं कि आप एक धांचा बनाई है जिसके आधार पे केस की सुनवाई हूँ अब मुझे मालूम है कि मैं कहना नहीं चाता क्यूंकि अच्छा नहीं लगता मैं भी 50 साल मैंने इस कोट में काम काज किया है मुझे अच्छा नहीं लगता कि मैं कोर्ट के बारे में ऐसी बात के बातें कर रहा हूँ लेकिन वक्त आगया है अगर हम लोग नहीं करेंगे तो कौन करेंगा असलियत तो यह है कि जो भी सेंसिटिव मामले होते हैं जिसमें हमें मालू में के प्रॉब्लम है वो गिने चुरे ज़स्ष के सामने रहा है हम कौर्ट पे पेश होते हैं तो हमें मालू में कि क्या नतीजा होने वाला नहाली में मैं केस का नाम नहीं लोगा लेकिन बड़ी दिलचस्प बाद एक मेला का जो हज्बंड है वो कही साल से किसी केस में कही साल से अंदर है और जहां इनको लगता है कि किसी बेकसूर को फसाना हो उसमें ये 120B लगा दे conspiracy का चार्ज लगा दे आचा उसके खिलाब को evidence तो होती नहीं लेकिन क्योंकि 120B का चार्ज लगा है बेल भी नहीं हो अचा 120B प्रूव करना तो वो तो ट्रायल में होगा ना कि साजिश हुई हुई कंस्पिरिसी हुई थी या नहीं होती वो तो ट्रायल में होगा उसके पहले तो उड़ना वो कह सकता है ना को प्रूव कर सकता है तो उसको बेल तो मिलने नहीं वाले, तो बेल नहीं मिलती, तो एक मेला, तो मुझे का कि ऐसे मेरे हजबेंड कई सालों से जेल के अंदर है, तो आप चाहिए कर लीजिए सुप्रेम को, तो मैंने इसको कहा कि कुछ नहीं होने वाला, तो ही आपको जज़ पे, इस केस में, क्य तो मैंने पाँ मेरे उपर विश्वास नहीं हा, चली आपका केस कर देते हैं, तो हम गए, तो ज़ज़ साब ने का, वो ही का जो मैंने कहा, तो मैं कहना ताता साथ ज़ज़ साब को, कि वक्त का आगया है, कि जो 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 पिचारा तकलीफ में है न, वो हम पे विश्वास नहीं करता, आपके खुद भी विश्वास करता, वो सोचता है कि शायद, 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 नाई पाली का, मुझे लिहा रहा कर दे, मुझे बेल ले दे, लेकिन असलियत तो यह है, कि वो देने नहीं वाली, जब बेल का प्रोविजन ऐसा होता है, जहां आपको पॉब्लिक प्रोसिकूर्टर को सुनना पड़ेगा, और आपको जज़ को सामने, ये प्रूफ करना पड़ेगा, ये साबित करना पड़ेगा, कि मैं बेकुसूर हूँ, अज़र मैं आपसे पूछता हूँ, कि केस का इन्वेस्टिगेशन हो रहा हूँ, तफ्तीश हो रही हो, मेरे पास अक्यूस्ट के पास कोई दस्तावेज नहीं होता न, कोर्ट के सामने, सब लोग जानते हैं, कि एक स्टेटस रिपोर्ट फाइल होता है, उस स्टेटस रिपोर्ट जजज पढ़ता है, वो स्टेटस रिपोर्ट में हमें भी कौफी दी जाती है, उस समय हमारे पास कोई दस्तावेज नहीं होते हैं, कि उसके पास कोई दस्तावे और वो कानून, सुप्रीम कोर्ट ते काया है, सही कानून है. तो उस कानून, अगर सुप्रीम कोर्ट ये कह जे के सही कानून है, उस सुप्रीम कोर्ट के कितनी उमीद रखोगे उस सुप्रीम कोर्ट से? So the point that I am making is, what confidence that you have in a system where the laws of this nature are upheld by the Supreme Court. You can't have any confidence in that system. अब कपन बिचारा, जो अभी मैं केस सुप्री का करूँगा, कपन बिचारे के किलास क्या है? वो एक गाड़ी में लेकर हत्रस जा रहा था. गाड़ी में बैठ गया, अब आप TFI के ढोग से, 120 लगा दिया. अब 120 के बाद तो उसको कभी बेल मिलेगी निया. 2020 से वो अंदर है. दो डाई साल उसको होगए. तो किस कानौन के अधार पर आप उसको जेल में रखे हुए? ऐसे कई उधारे में आपको दे सकता हूँ. मैं आपको एक दिल्चस कहानी सुना रहा हूँ. अपनी मेरी बीतुई कहानी है. जैसे आदाल्तों में फैसले होते हैं. मैं चौबीस साल का था. एक एलेक्शन अपील मैंने बहस की. तीन जज़िस के सामने. मुझे आद भी याद है, तो जो प्रिजाइडिंग जाता हूँ जस्टिस पाले करता है. साथ उसके जस्टिस सरकारिया थे और उसके साथ जस्टिस भगवती थे. यारी आपको ये ठीक करो आपको. अचा तो दिर्चस्ट तानी है कि मैं पैस करगा था, चौबीस साल का था, पाले कर साथ पोजाइड कर रहे थे, सरकारिया साथ एक तरफ और बगो की साथ उसी कर थे. और केस था इलेक्शन लैडर, जिसमें एक अच्छी साल के जड़के को पहली बार अर्याना में एलेक्शन की उसकी जीत हुई हुई हुई. तो आठ वजे की, आठ करफ प्रैक्टिस की बज़े से उसका एलेक्शन सेटर सेट हुए. मेरा पैदा केस था सुप्रीम कोर्ट में ते मैं बहस करना था, तो बहस पतम हो गई, जज़्में जजर्ब हो गया, जज़्में एक काउट में मेरे खिलाब तो वो जो मेरा मौकल था वो तो बगील बन गया है और मैं कॉले किसी बन गया लेकिन दिल्चस बात यह है कि कई साथ बीच गए पालिकर साथ रिटायर हो गए सर्दारिया साथ रिटायर हो गए बर्वती साथ रिटायर हो गए तो एक दिन एक जज का को फॉंक्शन सर्दा आथा तो सर्दारिया साथ बोले आके मेरा हातों लोडे कपड़ा बोले कि अवर के ए winter हूँ स्यवबनि तो कि से न एक वर्य डिए हो कि देख trip लोडे स्यर्ट लोडें थार्य tबार्याईर क्पार्च जिए परके है को अप्तो एक का क्न है He said, do you remember that election night where you are he? He said, I and Bhagavati were in your favor, you want me to allow the appeal. I said, then why didn't you allow it? He said, because it was Panikkar's last judgment. It was Panikkar's last judgment because he was to retire. And because your client has changed sites, he said, I will never give a judgment in Jaya Varavadarpanthu. जो बैस्ट रभर रिवस्ट पारफ नहीं वे रफटु और है। जो भी वे जग्गातविध में लिख्वाई लिवॉपे लिव्यट में लिवाद्ना का रिवार्पना है। जब लिव वाद्या लिवाद् कि अव्यम थीवाद्य, वेट लिवीन दॉड हो वीपने है। nhất ली मेंथ को अव मंत था थाओफ जा नामॉट जाया है ली एलसकीटासि पड़क तेन almonds जाया है जाय इंच150-150 तुे प्र Knightsर चात्सन पर चार्प ट्रेंट्ब जाया स्वीप न्यारे । अग्रेस् इस्हईध इसा जहां भ Разजन्परेम जुट स्थार्पिव जो folks It has no meaning to the administrator who implements it When you are talking about 377 What is on the ground, what is happening? Are they being treated any better? No Are women in this country treated any better? No Sammigadana can be my Smile A spot on the ground I propose to the可愛지만 The city has said that The head of the city जुड़के हम United States and American, United States and American यहां Center ने का कि आप रहे instrumentary session side कीची यहां उटा मुझा So union को बहुत power दीगे हमारे constitution देगे States को कम पार दीगे और अब सबसे खतरना, सबसे खतरना enforcement director regulation उसने तो individual liberty की सिमाएं पार करते मैं क्यों कहता हूँ यहां पार करते आपको वालूर है कि जब यह तो आपका CDI का investigation का दाएरा है, जब तक States consent में हो करती तो CDI जा नहीं सकती लेकिन enforcement director में ऐसी को पाविदी है, तो मुझे बदाओ, कि enforcement director को क्या हख है, अर्ड़पीयर रेने, फिकिसी state में जाता है कि इसकी तश्थीश नहीं में तो फिकादे लेकिन F.I.R. पे किता है, तो अभी क्या कहते है कि R. O. F.I.R. का एक किसम का होता है, लेकिन जब E.D. जाती है, तो वो भूझ जाते है, वो दूसरी इंवरस्टी किसिंग सुरूआई के आपके दर कैसे बनीदा, आपने इकाद्टर कैसे बनाए, उसका अग्ति माइफ के डिक आए अफ्नी बंचूं की रिक्स क्या है और फिर बिसी का स्टेटमेंटित में सहुंइन है उसा रावे फोस्ट चार तर देते हैं और फिर सेक्षिन 45 दिनका आदा प्रोच है उसरों इस ते hola but the definition of proceeds of crime in fact in itself involves the word crime, crime is penal so how can the supreme court say that the PPL is not a penal statute and these are judges of supreme court Ab batao joh trial court hai ho kya karega उबेल देखाई है जब तीस्ता का मैं कर सामने आता तो तीस्ता की बारे में तो कोई बैर से नहीं हो इंफेक्ट मुझे कहा गया कि आप इसमें बद पढ़िया हूं अबे का लिए नगे नगे नाइस मैं अबेसा तीस्ता के बिदा तो बहुत सब कुछ कह लिए आप जाए हूं आज तीस्ता के बैट से बैट से लिए एक दूसरा जो शक्स जिल्मिल है मैं निकां के साथ मैं उसकी भाहस करी नहीं का तो यह वो दूसरे केसे में इंपॉर्ट है मैं उसकी भाहस नहीं करूँगा पिर भी उसके खिलाब जाए हुआ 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 कि पीमेंट के आधार के आप किसी को बुला दो, उसकी स्टेटमेंट दे रो, और प्रॉसिकुशन में उसी स्टेटमेंट को दिलाए करके उसको बुलाए रो क्योंकि सुप्रीम पोर्ट ने यह भी कह लिया, यह जो एडी ऑफिसर्स हैं, यह इंवेस्टिकेटिव इजन्सी नहीं है, पुछ भी करते हैं, यह तो बस स्टेटमेंट देते हैं, आपको एक उजारम देता हूं, आपको समझा जाए कि बड़े हैं, सरब दरीके से, मैंने अपको चीट कर लिया, जो चीटिंग का पैसा था, वो पुछ इस वर क्राइम हो गया, और और आइपिसी में, ओफेंस हो गया, मेरी ब्रॉसिक्विशन शुरू होगी, कि अब पुलिस में तय करेंगा, कि प्यूम्या लगेगा कि नहीं हो, क्यूंकि हो कि वह ही चार सौ बीसिट क्राइमिग क्या और फेन्या में भी रह, वो आईपीसी में भी होगगी हो, और पिषम्या क्यार है, तो यह भी इस्क्रेशन आप पुलीश में पुचले के लिए कॉपी राइट एक्टस में आगे लिए ट्रेनमाट्स एक्टस में आगे वो सब शेडूर्ट डफेंस हो गए तो आज अगर सुप्रीम कोर्ट की जद्मेट अगर लागू करने लगो तो अगर किसी के दर्मे दसन आपयाभी पुलीश आगे तो बियर उद्मेट का उफेंस बनदाए कॉंके वो आपके बदसन आप के ख़ी हूआ आया पुसीज़ज़ग जोग्या हो के आप कॉसीज़ग जोग्या सेक्शन फी केंदर वो प्रसिग जोगज़गा क्यूंकि प्रुसीब्स आफ ट्राइब में और सेक्शन प्री में अब कोई अंगर भी तो भईया आदालत पर रुचाएंगे वकालत पर करेंगे लेकिन पुमीन रखुदा हमारी नक्षारी उसके पराव परुचते बहुत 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 बहुत